Good evening friends, Vellore में CMC hospital में जाने से पहले कुछ पॉइंट्स को आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना चाहिए। हालांकि इसके बारे में ऑलरेडी चैनल पर बहुत सारा वीडियो है, लेकिन फिर भी आप लोगों को अवेयर करने के लिए, आप लोगों का कोई प्रॉब्लम जिस तरह का ना हो, इसकी वजह से आज का इस वीडियो को बना रहा हूँ। और फ्रेंड्स, आज का इस वीडियो पर लास्टली जो मैं पॉइंट बताऊंगा बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए आज का इस वीडियो को आप कॉम्प्लीटली देखें। सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। मैं हूं आपका दोस्त अंजन महांती और आप देख रहे हैं medical solver यूट्यूब चैनल। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहला जो पॉइंट है, अगर आप वेलोर में CMC hospital में जाने से पहले कोविड 19 का वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट साथ में ले जाए तो सबसे बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। अगर आपका कोविड 19 वैक्सीनेशन का फर्स्ट डोज कंप्लीट हो गया है तो भी कभी कभी चल जाता है, लेकिन अगर आप लोगों का कोविड 19 वैक्सीनेशन का डबल डोज कंप्लीट हो जाता है, यानी कि पूरा का पूरा डोज कंप्लीट हो जाता है, तभी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। क्योंकि देखिए, आप लोगों को पता ही है कि कोविड 19 का भी तीसरा लहर चल रहा है और वेलोर में CMC hospital में वैसे भी कोविड 19 वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट चेकिंग फिलहाल के लिए नहीं हो रहा है। लेकिन जब आप ट्रैवलिंग करते हैं, यानी कि ट्रेन के द्वारा, फ्लाइट के द्वारा जब आप ट्रैवलिंग करते हैं, ट्रैवलिंग के समय क्या होता है कि कभी कभी रूल्स चेंज हो सकता है, ठीक है। अभी तो कोविड 19 का इस तीसरा लहर में कभी कभी रूल्स चेंज हो सकता है कि आपको कोविड 19 वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट दिखाने में मांडाटरी हो सकता है और वहाँ पर आप फंस सकते हैं। इसलिए सबसे जो बेस्ट है, अगर आप साथ में कोविड 19 वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट साथ में ले जाए तो सबसे बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। और यहाँ पर जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जब वेलोर में CMC hospital में पहुँच जाने के बाद जब आप किसी भी होटल में जाते हैं और होटल में जब आप रहते हैं, उस किसी किसी होटल में वहाँ पर यानी कि इस कोविड 19 का सिचुएशन में कोविड 19 वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट दिखाने में मैंडेटरी हो सकता है, कभी भी हो सकता है। सो इसलिए आप वहाँ पर भी फंस सकते हैं। इसलिए सबसे जो बेस्ट तरीका है, अगर आप साथ में कोविड 19 वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट साथ में ले जाते हैं तो सबसे बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। अब दूसरा जो चीज़ है, अगर आप साथ में कोविड 19 का टेस्ट रिपोर्ट साथ में ले जाए तो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। कोविड 19 का टेस्ट रिपोर्ट यानी जिसको आरटीपीसीआर टेस्ट रिपोर्ट बोला जाता है, अगर आप साथ में ले जाते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। क्योंकि फिलहाल के लिए अभी तो वेलोर में CMC hospital में कोविड 19 का टेस्ट रिपोर्ट चेकिंग नहीं हो रहा है, लेकिन ट्रैवलिंग जब आप करते हैं ट्रेन के द्वारा, फ्लाइट के द्वारा ट्रैवलिंग करते हैं, तो वहाँ पर दिखाने में अगर मैंडेटरी हो जाएगा तब वहाँ पर आप फंस सकते हैं। सो इसलिए सबसे जो बेस्ट तरीका है, अगर आप साथ में कोविड 19 का टेस्ट रिपोर्ट ले जाते हैं तो सबसे अच्छा होगा। अब यहाँ पर तीसरा जो चीज़ है, अगर आप साथ में ई पास का सर्टिफिकेट ले जाते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। ई पास क्या है इसके बारे में ऑलरेडी चैनल पर एक वीडियो है, तो भी मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। ई पास एक पैसेंजर का सर्टिफिकेट होता है और ई पास को बनाने के लिए आपको किसी साइबर कैफ में जाना पड़ता है और साइबर कैफ में जाने के बाद आपका ID Proof देना पड़ता है और आपका ट्रेन का टिकट जो बुकिंग किया है उस ट्रेन का टिकट का सीट नंबर देना पड़ता है, डिटेल्स देना पड़ता है। उसके बाद आपका नाम से एक ई पास सर्टिफिकेट बन जाएगा।
और उस ई पास सर्टिफिकेट को अगर आप ले जाते हैं, ट्रेन में जाते हैं, ट्रेन में कभी कभी चेकिंग हो सकता है, किसी किसी कंट्री में अभी फ़िलहाल के लिए चालू हो गया है, सो वहाँ पर भी आप फंस सकते हैं। इसलिए अगर आप साथ में ई पास का सर्टिफिकेट ले जाते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अब यहाँ पर नंबर फोर जो चीज़ है, अगर आप साथ में आईडी प्रूफ ले जाते हैं तो भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि आईडी प्रूफ ले जाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि voter card, Aadhaar card, PAN card, कुछ इस तरह का अगर आप साथ में ले जाते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। देखिए vellore में cmc hospital में वैसे भी कभी कभी आईडी प्रूफ देना पड़ता है, जैसे कि अगर किसी पेशेंट को एडमिट करना है, किसी पेशेंट को केमो देना है, किसी पेशेंट को डायलिसिस करवाना है, किसी पेशेंट को अगर ऑपरेशन करवाना है, तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि आईडी प्रूफ दिखाना मैंडेटरी हो जाता है। इसलिए अगर आप साथ में आईडी प्रूफ ले जाते हैं तो भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और किसी किसी होटल में जब आप किसी होटल में रहते हैं तो वहाँ पर भी चेकिंग होता है, आईडी प्रूफ चेकिंग होता है, वहाँ पर भी आप, आप फंस सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर नंबर पाँच यानी कि लास्ट जो पॉइंट है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस पॉइंट को आपको ध्यान से सुनना है। अगर आप बहुत पहले बहुत सारा जगह में डॉक्टर को दिखाए हैं, बहुत सारा मेडिकल रिपोर्ट्स किए हैं, उन सारा डॉक्टर का प्रेस्क्रिप्शन और मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट साथ में आप ले जाएं, क्योंकि vellore में cmc hospital में जाने के बाद जब आपका ट्रीटमेंट चालू होता है तो डॉक्टर आपको बहुत सारा सवाल पूछते हैं और आपका जो ट्रीटमेंट चालू होता है वहाँ पर आपका पूरा का पूरा हिस्ट्री लिया जाता है। पहले कभी आपका किस तरह का ट्रीटमेंट हुआ था, पहले कौन सा कौन सा मेडिसिन चालू हुआ था, कौन सा कौन सा रिपोर्ट्स किए हैं, सब कुछ डिटेल्स में डॉक्टर देखते हैं, जिसकी वजह से आपका ट्रीटमेंट करने में हेल्प हो सके, ठीक है। और बहुत सारा लोग कहते हैं कि vellore में cmc hospital में इधर उधर का रिपोर्ट नहीं चलता है, लेकिन ये बहुत ही गलत बात है। मेरा साथ भी कुछ इस तरह का हुआ था। आप लोगों को पता ही है कि मेरा खुद का मेडिकल लेबोरेटरी है, मैं कुछ रिपोर्ट्स करके साथ में ले गए थे, लेकिन वहाँ पर डॉक्टर ने बहुत सारा रिपोर्ट को चेकिंग किया, उस रिपोर्ट को अलावा अलग सा रिपोर्ट दिया था, उस रिपोर्ट को करना नहीं पड़ा दोबारा से। इसलिए अगर आप साथ में रिपोर्ट्स को ले जाते हैं तो आपको उस रिपोर्ट को करना नहीं पड़ेगा, अलग सा जो डॉक्टर रिपोर्ट देगा उस रिपोर्ट को आपको करना पड़ेगा। सो, इसलिए फ्रेंड्स मैं लास्टली कह रहा हूँ कि अगर आप पहले कभी डॉक्टर को दिखाएं, बहुत सारा रिपोर्ट्स किए, तो उन सारा प्रिस्क्रिप्शन और रिपोर्ट साथ में ले जाएं, जो कि आपका ट्रीटमेंट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प हो सके। सो फ्रेंड्स आज के इस टॉपिक पर उम्मीद है कि पांचों जो टॉपिक मैंने बताया सब कुछ समझ में आ गया होगा। और फ्रेंड्स नंबर पाँच जो टॉपिक मैंने बताया यानी कि लास्ट जो टॉपिक बताया आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है और इस चीज़ को आपको करना ही चाहिए। सो फ्रेंड्स अगर इस वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों का साथ शेयर करें और अगर इसके बारे में फिर भी आप लोगों को कोई कॉन्फ्यूजन होता है तो आप इसी वीडियो का कमेंट बॉक्स पर जाके आप हमें कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई देने में। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक करें, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को मेडिकल रिलेटेड हर तरह का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। और फ्रेंड्स अगर आप हमें चैट की द्वारा बातें करना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का आईडी है at the rate medical solver और यहाँ पर आपके साथ चैट की द्वारा बातें हो सकता है। सो फ्रेंड्स इसलिए इंस्टाग्राम को आप जरूर फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज का इस टॉपिक को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले टॉपिक पर। तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.